हेलो ट्रीडर्स आपने कभी ऐसा सुनाएं कि किसी एक्जाम को देकर आप करोड़ो रुपे जीट सकते हो जी हाँ मैं बात करो प्रॉप फर्म्स के बारे में तो प्रॉप फर्म्स होते क्या है पहले वो समझते हैं सुब एसी के लिए जो प्रॉप कंपशने होती है वो क्या करती है आपको एक चैलेंज देती आप वह चैलेंज खरीद लगत्ते हो skills है, 6% का, 10% का, जो भी criteria होता है, आप वो fulfill करते हो, and वो challenge pass कर लेते हो, इससे क्या होता है, आपको वो 5000 डॉलर वाल अकाउंट मिल जाता है अब, जैसे ही आपको अकाउंट मिलेगा, वो पूरे अकाउंट आपका होगा, अब इससे आप जो भी profit generate करोगे उससे आपको withdrawals मिलेंगे, मतलब अगर 5000 डॉलर का अकाउंट है, उस महीने आप 10% का profit करते हो, so आपको 500 डॉलर का profit हो गया, अब क्या होता है, वो company 20% profit रख लेती है, and 80% आपको दे देती है, तो इससे क्या होता है, company को 20% profit हो आपका भी profit हो रहा है, so यह जो challenges होते है, अलग-अलग account size के होते है, यह up to 2 lakh डॉलर, 3 lakh डॉलर तक भी जो prop companies है, वो यह account आपको देते है, आपको simply अपना skills use करके वो challenge pass करना है, आपको real account मिलेगा, आप उसमें जो भी profit करोगे, उसका अलग-अलग महीने के split होते है, पहले मैंने 70%, दूसरे मैंने 80%, तूसरे मैंने 90%, चोते मैंने 100%, लेकिन अब बहुत सारे लोगों को prop क्या होता है, वो पता है, लेकिन बहुत सारे लोग यह ढूनते हैं कि ऐसे किस company को choose करे, किस prop company को choose करे, जिस से मुझे time to time withdrawal मिलेगा, मुझे मेरे bank account में withdrawal मिलेगा, मुझे कोई issue नहीं होगा, अच्छा support support team होगी, tech team अच्छे होगी, सब कुछ अच्छा होगा, basically, यह जो पूरा process मैंने आपको समझा, यह smooth process होगा, तो आज मैं बात करने आलो, ऐसे company की जिसे मैं personally मिला हूँ meeting किया हूँ and उन्होंने promise किया कि हमें जो भी withdrawals के issue है, sort होगे जो भी tech issues है, sort होगे तो I believe कि हमारे लिए यह perfect choice है rather than going for any other random companies and सबसे main चीज है हमारे पास आज के time UPA bank account होता है, ठीके हमारे बहुत सारे लोगे script हो नहीं है UPA bank account होता है, हमें simple system समझता है, मेरे को यह challenge UPA से खरीदना है bank transfer से लेना है और यह challenge pass करने पर जो भी मैं profit generate करूँगा, उसको directly मेरे bank account में चाहिए, ठीके तो यह जो system है, यह कोई भी prop form आज के time में नहीं दे रहा है, but funded firm दे रहा है, so funded firm में आप अपना challenge जो है, UPA से खरीद सकते हो bank account से transfer करके challenge खरीद सकते हो and जो challenge pass करने पर जो भी आप profit करोगे उसका withdrawal request आप directly अपने bank account में ले सकते हो अगर आप crypto से challenge खरीदे हो तो आप withdrawal भी crypto से ले सकते हो and अगर आप bank account से खरीदे हो तो bank account में withdrawal ले सकते हो so यह जो liberty है और कोई prop firm नहीं दे रहा है and withdrawals भी guaranteed है so यह तो सारा basic हो गया सारे चीज़े हो गए अब मैं आपको screen पे explain करता हूँ, यह पूरा method walkthrough देता हूँ, यह method work कैसे करता है तो चलो screen पे बढ़ते है so मैं जिस company की बात कर रहा हूँ जो सबसे trusted है और UPI withdrawals देता है उसका नाम है funded firm.com इसका description में आपको link मिल जाएगा या simply description में link से अगर आप challenge लेते हो तो में भी मैं आपको आने अले time में कोई offer कुछ होता है तो मैं वो provide कर सकता हूँ okay so सबसे best part क्या है इस company की कि आप MT5 पे trade कर सकते हो काफी कम platforms MT5 का platform provide करता है ultra execution execution कर सकते हो commissions कोई नहीं है raw spreads है news trading अलाओ है news trading बहुत सारे prop firm अलाओ नहीं करते हैं यहाँ पे news trading अलाओ है यहाँ पे आप 24 hours के अंदर payouts को ले सकते हो उसके बाद सबसे major US piece का जो है वो है UPI payments UPI में आपको यहाँ पे withdrawal मिलता है so इनके पास जो challenge है वो 5000 डॉलर 15,000 डॉलर 25,000 डॉलर 50,000 डॉलर 100,000 डॉलर और 200,000 डॉलर के account size है यहाँ पे plans दिये गए है आप चाहो वो plan ले सकते हो profit target 10% है सब में maximum daily loss 3% overall loss 6% अब यहाँ पे आपको दिखे का minimum trading days minimum trading days क्या होता है कि कम से कम आपको 5 दिन trade करना है मतलब अगर आपको 10% अपने profit पहले ही दिन hit कर दिया एक ही दिन में 10% कर लिया बहुत बड़े trader हो लेकिन at least अगले 4 दिन आपको profit करना है आगले 4 दिन trades place करने है ताकि 5 दिन अपका 5 अलग-अलग दिन trades place होने चाहिए तो वो minimum trading days है तभी आपका eligible हो जाएगा account challenge लेने के लिए profit split up to 100% है यानि आपका जो profit है अब जो भी profit बनाओगे split up to 100% है पहला महिना 70 दूसरा में 80, तूसरा में 90 फोर्थ मन 100% news trading allowed है तो अब आपने ये website देख ली आपने रूल्स ट्रेडिंग रूल्स जाके देख लिया ट्रेडिंग रूल्स को आप अच्छे से समझो अच्छे से एक बार go through करो यहाँ पर ये रूल्स है कि क्या क्या allowed है क्या क्या allowed नहीं है minimum trading days, weekly lot consistency risk lot management देखो ये सबसे major part होता है रूल्स अब बहुत ज़्यादा रूल्स है मैं चाहूंगा कि आप बाद में आराम से पढ़ लो, notes बनाओ, print out निकालो जब भी challenge लो तो कि अगर मैं एक एक करके rules explain करने लग जाओंगा तो time काफी जाएगा, video काफी बड़ी हो जाएगी तो कि मुझे आपको इसका गुत्र explain करना है अब लेते हो, आप challenge मान लो एक लाग डॉलर का, मैं ले लेता हो एक लाग डॉलर का challenge अब आपको यहाँ पर sign in करने बोलेगा आप पहले register कर लो, नाम, email, number अपने register कर लिया, अब आपका verify होगा एक बार email, OTP अगर आपके inbox में नहीं आया तो junk box जरूर चेक करना account बनने के बाद, आपको अगले page पे लेके जाएगा अब जैसी यहाँ पर आओगे, home page पे आपको जाना है, new challenge में ठीक है, new challenge पे आपको click करना है, new challenge पे click करोगे, तो आपको बोलेगा कि किस type का account चाहिए, पहले country select करो, इंडिया, उसके बाद step 1, step 2, step 2 में बता तो क्या होता है, step 2 होता है कि देखो, यह होता है कि आप challenge खरीदो, एक ही step में मतलब, तुरंट 10% target होते ही, आपको real account मिलेगा, step 2 में क्या होता है कि दो step होता है, अगर आप पहले इसमें 8% aim करो, दूसरे इसमें 5% aim करो, और यह थोड़ा prices जो होते हैं, इसके cheaper है, जैसे यह $5.50 का है, तो यह $4.99 का है, थोड़ा cheaper होता है and targets इसके मतलब, इसमें overall जो daily loss है, और overall loss जो है, वो ज़्याद होता है, यहाँ पर 10% overall loss है, यहाँ पर 6% overall loss है, तो यह फाइदा होता है, step 1 step 2 का, so अब यहाँ पर आप गए अपने step 1, step 2 select किया, platform mt5 है, metatrader 5 अब play store, app store, google कहीं से भी download कर सकते हो, account size select किया, $100,000 का I'm not a US resident, choose कर लो अब फिर title नाम सरनेम street postal code अब जो भी अपका details है यहाँ पर डाल दो ठीक है, so यहाँ पर डाल दी सारे details उसके अब proceed to pay, agree अब आपको बोलेगा कि payment कैसे करोगे USDT, TRC USDT या UPA हम UPA select करेंगे bank detail bank detail में भेजना है या QR code में भेजना है तो यहाँ पर हमेशा यह change हो सकता है यह change होते रहता है तो यह exact मत लेना जो भी अपको उस time पर provide करेंगा QR code बोल रहा है QR code हम scan करेंगे अपने यहाँ पर transaction ID डाल दी और एक screenshot अपके payment का यहाँ पर डालना है तो जैसे डालोगे यहाँ पर submit पर click करना है तो मैं यह करता हूँ और payment करता हूँ यहाँ पर transaction ID डालता हूँ और submit करता हूँ और उसके बाद का process explain करता हूँ अब मेरा challenge जो है approve हो चुका है अब देखो यह मेरा 1 लाग डालर अब मुझे यहाँ पर जाना है इस पर click करना है credentials पर जैसे click करूँगा मैं मुझे मेरा ID पासवर्ड आएगा अब यह ID पासवर्ड को इस ID पास को मुझे अपने MT5 में जाके login करना है अब MT5 में जाके login करते हैं यह credentials पर click करूँगा मेरा MT5 आएगा अब उस पर जाके उस ID पास को मैं मेरे MT5 में login करूँगा ठीक है तो MT5 स्क्रीन को open करते हैं अब यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा जो account है वो 100,000 डालर का वो आ चुका है यहाँ पर मैं आपको settings पर लाके जाता हूँ और यह देखो यह same ID जो MT5 की यह same ID यहाँ पर भी आ चुकी है और यह live account अब देख रहे हो यहाँ पर demo दिखता है अगर आपका जो account है वो prop account है तो और देख सकते हो अब है funded from S1 ठीक है यह gold का trade है मेरे यहाँ पर मैंने select किया gold पर trade दबाया अब देखो lot size होगेरे सारे मुझे rules यहाँ पर follow करना है तो मैं मेरे account के हिसाब से कोई भी lot size होता है consistently pick करता हूँ यहाँ पर मैंने trade place किया मैंने यहाँ पर buy order दबा दिया ठीक है उसके बाद एक और example में same lot size का trade gold में लेता हो इस बार sell लेता हो और देखो यहाँ पर trade चल रहा है तो यहाँ पर trade चल रहा है और इस बार मैंने इस trade को जो भी profit होगा या जो भी trade होगा profit पर close कर देता है ड़न अब यह देखो history देखो यह एक डॉलर account profit loss अब कुछ देर में यह जो trade है यहाँ पर भी update हो जाएंगे अगर dashboard पर जाएंगे यहाँ पर I think थोड़ी देर में यह देखो balance security यहाँ पर update हो गया यह देखो minimum trading days अब देखो daily loss limit अपडेट हो गया maximum loss limit अपडेट हो गया फिर इसमें statistic दिखाएगा कि क्या average win अवरेज loss क्या है यह सब कुछ dashboard में आपको यहाँ पर बता देता है तो that's it आपको challenge pass करना है challenge pass करोगे तो request for a new account आएगा और फिर उसके बाद request for live account आएगा live account आने के बाद real account आएगा जो भी यह profit करोगे उसका आप first month 70% second month 80% third month 90% आप ले सकते हो so this is how it works and funded firm is the best crop firm you are looking for in the market so I hope मैंने आपको सब कुछ explain कर दिया है मैं इस पर और videos बनाऊंगा और series बनाऊंगा ताकि और easy with time आपको platform के बारे में props के बारे में कैसे pass करें क्या psychology चाहिए कौन लेना चाहिए कौन नहीं लेना चाहिए सब कुछ में आने वले time में videos में explain कर दोगा so video को like कर देना thank you so much video के से पसंद ज़रू बताना description में link है fundedfirm.com का ज़रू चेक कर लेना thank you